नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं इस नोटिफिकेशन के बारे में जो कि इनकम टैक्स का है। और इस नोटिफिकेशन के ज़रिए गवर्नमेंट ने ITR 1 असेसमेंट ईयर 24-25 और ITR 4 असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए इंट्रोड्यूस कर दिया है, मतलब कि जारी कर दिया है। चलिए समझेंगे कि इस साल असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए ITR 1 और ITR 4 में क्या कुछ खास है, क्या क्या बदलाव है, चलिए समझेंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये है ITR 1 असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए। ये कौन-कौन फाइल कर सकता है? ये सभी इंडिविजुअल रेजिडेंट फाइल कर सकते हैं जिसकी total income up to 50 lakh rupees तक है और जिनकी इनकम सैलरी से, हाउस प्रॉपर्टी से या अदर सोर्स से होती है। इसके अलावा एग्रीकल्चर इनकम होती है 5000 तक, तो ये ITR 1 फाइल कर सकते हैं। अगर सैलरी पर्सन जो शेयर मार्केट में ट्रेड करता है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करता है, वो आईटीआर फाइल कर रहा है तो वो ITR 1 फाइल नहीं करेगा, उसके लिए उसको ITR 2 में जाना होगा। ठीक है, अगर कोई सैलरी पर्सन है तो। ये आईटीआर फॉर्म डायरेक्टर किसी कंपनी में उसके लिए नहीं है, किसी अनलिस्टेड इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट किया है उसके लिए नहीं है, और टीडीएस सेक्शन 194N के अंदर अगर डिपॉजिट हुआ है तो उसके लिए भी नहीं है, अगर टीडीएस सेक्शन 194N के अंदर डिडक्ट हुआ है तो। सो, स्टार्टिंग में होती है basic detail, name, phone number, Aadhaar number, ये सब। फिर यहाँ से आपको देना होता है कि सेक्शन सेलेक्ट करना होता है कि रिटर्न किस हिसाब से फाइल कर रहे हैं, ड्यू डेट पे फाइल कर रहे हैं कि belated return है, रिवाइज रिटर्न है। सैलरी पर्सन है तो यहाँ पे डिटेल देनी होती है कि एम्प्लॉयमेंट का नेचर क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या अदर है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे फाइलिंग के सेक्शन सेलेक्ट करने होते हैं, क्या आप न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट कर रहे हो या नहीं। तो डिफ़ॉल्ट जो होता है वो नो होगा, अगर ऑप्ट कर रहे हो तो आपको येस पे टिक करना होगा। फिर सेक्शन 139 सब सेक्शन 1 के 7 प्रोवाइजो को कंप्लाई करते हो तो उसके हिसाब से आपको डिटेल देनी पड़ेगी, येस नो करना पड़ेगा। देन उसके बाद आपको अपनी सैलरी इनकम देनी है सेक्शन 17 सब सेक्शन 1 के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद जो भी आपके परक्विजिस्ट है और एग्जेम्पशन से अलाउंस है वो देनी होगी। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे डिडक्शन वाला चैप्टर है, एटी सी से लेके एटी यू तक के जो भी आपके डिडक्शन हैं वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। इसके अलावा उसके बाद टैक्स कैलकुलेट होगा और उसके बाद टैक्स कैलकुलेट होने के बाद जो भी आपका टैक्स बनेगा वो आ जाएगा। इस बार न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट करते हैं तो सात लाख तक इनकम आप दिखा सकते हैं, ठीक है। सेवन लाख तक की इनकम पे आपका यहाँ पे टैक्स बनेगा नहीं कुछ। न्यू टैक्स रिजीम में आपको बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में नुकसान यही होता है कि आपको डिडक्शंस नहीं मिलती, जो एटी सी से एटी यू तक आप डिडक्शंस लेते हो, ठीक है। इसके अलावा बात करें, इसके बाद है ITR 4, देख सकते हैं। ITR 4 कौन कौन फाइल कर सकता है, वो सभी individual H U F firm being a resident वो फाइल कर सकते हैं इस I T R form को, जिसकी income up to fifty lakh rupees तक होती है। इनकम मतलब टोटल इनकम की बात की गई है। टोटल इनकम मीन्स बिजनेस में जो प्रॉफिट बना, प्रॉफिट अगर आपकी पचास लाख तक है तो करोगे, पचास लाख से ज़्यादा का प्रॉफिट बनता है आपका तो ITR 4 को फाइल नहीं कर सकते। और ऐसे पर्सन जो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम के अंदर है, section forty four A D, section forty four A D A और सेक्शन 44 ए ई को ऑप्ट कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे ITR 4 को फाइल कर सकते हैं। ये उन डायरेक्टर्स के लिए नहीं है जो कंपनी में डायरेक्टर हैं और अनलिस्टेड इक्विटी शेयर के अंदर है इन्वेस्टमेंट कर रखी है, ठीक है। या फिर किसी पर्सन की इनकम, एग्रीकल्चर इनकम पाँच हज़ार से ज़्यादा है, वो यहाँ पे ITR 4 को फाइल नहीं कर पाएंगे, उनके लिए नहीं है। सो, स्टार्टिंग में सेम बेसिक डिटेल्स होती है, नाम, phone number, address, date of birth, Aadhaar number, ये सब, ठीक है। फिर यहाँ पर टिक करना होता है स्टेटस कि आप क्या हैं, इंडिविजुअल है, एच यू एफ है, फॉर्म है, एल एल पी है या कोई और अदर पर्सन है, उसको टिक करेंगे। उसके अकॉर्डिंग फिर एम्प्लॉयमेंट का नेचर देना होता है। देखो अगर आप बिजनेस भी कर रहे हो, सैलरी इनकम भी है, तो आप ITR 4 को ऑप्ट कर सकते हो, जहाँ पे salary income plus business income section 44 A D में रिपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप सैलरी इनकम भी रिपोर्ट कर रहे हो तो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट देना होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो या स्टेट गवर्नमेंट के हो या कोई अदर, ठीक है। फिर उसके बाद ड्यू डेट सेलेक्ट करना होता है कि रिटर्न फाइलिंग कौन से सेक्शन में है, जैसे कि due date before due date file कर रहे हो, belated कर रहे हो, रिवाइज रिटर्न कर रहे हो, उसके हिसाब से आपको यहाँ देना होगा। फिर यहाँ पे वही सेम है ऑप्शन, न्यू टैक्स रिज्यूम के बारे में बोला गया कि भाई न्यू टैक्स रिज्यूम को ऑप्ट कर रहे हो या नो, येस या नो करके आप यहाँ पे ऑप्शन दोगे। फिर सेवन्थ प्रोवाइजो को कंप्लाई करते हो करते हो या नहीं, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे डिटेल येस नो करना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको इनकम की डिटेल देनी होती है, बिजनेस से जो इनकम बनी उसकी डिटेल देंगे, बिजनेस से जो इनकम बनी वो यहाँ आएगा, सैलरी इनकम की डिटेल यहाँ आएगी, तो सैलरी इनकम की डिटेल यहाँ देंगे, उससे रिलेटेड अलाउंस एग्जेम्पशन जो है वो यहाँ देंगे। उसके बाद जो भी आपके डिडक्शन है एटी सी से लेके एटी यू तक के डिडक्शन आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी यहाँ आ जाएगी कंप्यूटेशन, ठीक है। यहाँ पे टोटल इनकम कैलकुलेट होगा, एटी सेवन ए के अंदर जो रीबेट मिलेगा वो कैलकुलेट होगा, उसके according interest, late fees, penalty, ये सब चीज़ आएंगी। बैंक की डिटेल्स आ गई। बैंक की डिटेल के बाद टर्नओवर की बात करें तो यहाँ पे आप बिज़नेस की डिटेल्स देते हो तो फोर्टी फोर ए डी ले रहे हो तो फोर्टी फोर ए डी के अकॉर्डिंग आपको देना होता है। छः परसेंट या आठ परसेंट वाले आप शेड्यूल में जाना चाहते हो तो उसके अकॉर्डिंग आपको देना होगा। सारा का सारा कैश में है तो आपको एट परसेंट से कम नहीं दिखा सकते, बैंक में है तो छः परसेंट वाला बेनिफिट मिल जाता है आपको। तो छः परसेंट और आठ परसेंट के अकॉर्डिंग फोर्टी फोर ए डी में आप रिपोर्ट कर सकते हो अपनी इनकम को। फोर्टी फोर ए डी के ऊपर ऑलरेडी मैंने अपनी वीडियो बना रखी है आई टी आर फाइलिंग की कि कैसे फोर्टी फोर ए डी में आई टी आर फाइल करना होता है। फोर्टी फोर ए डी ए के अंदर प्रोफेशन के अंदर जो भी आपकी ग्रोज रिसीट्स होगा उसका फिफ्टी परसेंट आपको दिखाना होगा, इससे कम जाओगे तो ऑडिट कराना पड़ेगा। फोर्टी फोर ए डी में छः या आठ परसेंट दिखाना पड़ता है इनकम, उससे नीचे जाओगे तो ऑडिट कराना पड़ता है। इसी प्रकार से फोर्टी फोर ए ई के अंदर ये बेसिकली जो गुड्स ट्रांसपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं, बेसिकली एक जी टी ए, तो जी टी ए अपनी इनकम को यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। जिनके व्हीकल दस व्हीकल से ज़्यादा नहीं है, जिनके पास केवल नंबर ऑफ व्हीकल्स टेन है और टेन से एक्सीड नहीं है, मतलब एक व्हीकल से लेकर टेन व्हीकल तक है, तो वो फोर्टी फोर ए का बेनिफिट ले सकते हैं। प्रेजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम का बेनिफिट लेके अपनी इनकम को यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। प्रेजम्पटिव टैक्सेशन में बेनिफिट क्या मिलता है? बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन नहीं करना होता, ऑडिट नहीं कराना होता, ठीक है। प्रेजम्पटिव बेसिस पे इनकम को डिक्लेयर करके टैक्स को पे कर सकते हैं। यहाँ पे बैलेंस शीट की डिटेल देनी होती है। बैलेंस शीट में वही loan, capital accounts, secure loan, unsecure loan, sundry creditor, ये सब चीज़। यहाँ पे जीएसटी नंबर की रिपोर्टिंग भी करनी होगी, ये पहले से ही आया हुआ है। तो अगर आप जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो उसका नंबर और जीएसटी में क्या टर्नओवर थी उसकी रिपोर्टिंग जाती है आपकी। इसके अलावा जो आपने self assessment tax, advance tax pay किया है उसकी डिटेल, टीडीएस वगैरह कटा है उसकी डिटेल, टीसीएस वगैरह कटा है उसकी डिटेल्स यहाँ देखने को आपको मिलेगी। फिर वेरिफिकेशन आ गया, देन उसके बाद आप यहाँ पे आईटीआर को फाइल कर देते हो। तो ये है ITR 4 और ITR 1 असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए। जल्द ही और आईटीआर फॉर्म जो है गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर देगी। ITR 1 और ITR 4 बहुत पॉपुलर फॉर्म है और सबसे ज़्यादा यही फॉर्म फाइल होते हैं ITR 1 और ITR 4। तो हो सकता है कि इसको पोर्टल पे भी गवर्नमेंट जल्द ही इम्प्लीमेंट कर दे, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी दिसंबर में ही इसे इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो एक आध महीना लगता है पोर्टल पे डेवलपमेंट करने में और रिलीज़ करने में। तो हो सकता है कि पोर्टल पे गवर्नमेंट जो है इस बार मार्च से पहले ही पोर्टल पे रिलीज़ कर दे। अप्रैल के बाद आप फाइलिंग शुरू कर सकते हो फिर, अगर ऐसा हुआ तो, क्योंकि जनरली ITR 4 और या ITR 1 जो है वो गवर्नमेंट लगभग मार्च में ही जाके रिलीज़ करती है और अप्रैल तक पोर्टल पे ले आती है।
इस बार तैयारी पहले की है क्योंकि आप जैसा कि सभी जानते हैं इलेक्शंस भी हैं, तो गवर्नमेंट का मेन फोकस इलेक्शंस पे होगा, इसलिए सारी जितनी भी वर्किंग है वो टाइमली पहले से कंप्लीट करना चाहते हैं। चलिए देखते हैं पोर्टल पे किस प्रकार से आएगा। जैसे ही पोर्टल पे लाइव होता है मैं आपके सामने इसी तरह वीडियो के माध्यम से लाता रहूँगा। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।